जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Quality Education के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे और अपने घर में सुरक्षित होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है यूरोपीय संघ के लिए इंडो-पैसिफिक का महत्व। देखिए, यूरोप के अंदर वर्ल्ड वॉर टू के बाद, वर्ल्ड वॉर टू के बाद क्योंकि उन्होंने पहले, अ, वर्ल्ड वॉर वन देखा था, उसके बाद वर्ल्ड वॉर टू देखा और उससे भी पहले उन्होंने नेपोलियन वॉर देखा था, सेवन इयर्स वॉर देखा था। तो यूरोप की हालत कुछ इस तरह से हो गई थी कि जो बाकी के जितने भी सदस्य देश थे यूरोप के, जितने भी अलग-अलग भांति-भांति प्रकार के, फ्रांस, जर्मन, अ, इंग्लैंड हो गया, पोर्चुगल, ये जितने भी स्पेन, जितने भी कंट्रीज थे, इन सभी के आपस में किसी ना किसी प्रकार का मतभेद रहता था और इन मतभेदों की वजह से इनकी ना किसी बात का तनाव बना रहता था। आप देख सकते हैं यूक्रेन रशिया में भी क्या चल रहा है, मैं आपके सामने रोज लेक्चर लेकर आता ही हूँ उस संदर्भ में। तो कहने का मतलब ये कि यूरोप के अंदर एक ऐसी टेंडेंसी है कि वो उनके बीच में लड़ाई होने के बहुत ज़्यादा संभावनाएं रहती हैं। तो यूरोपियन यूनियन का गठन किया गया था। एक ऐसा विचार आया था कि क्यों ना वर्ल्ड वॉर टू के बाद एक ऐसा, एक ऐसा, अ, नया ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसा संगठन लेकर आए कि ताकि इनके आसपास की लड़ाई कम हो जाए। तो उन्होंने बनाया यूरोपियन यूनियन। हालाँकि यूरोपियन यूनियन आया था 1993 के अंदर, काफ़ी लेट आया था, लेकिन इसका जो विचार था, इसके जो पहल, पहल थे, इनिशिएटिव्स थे, जो इसके, अ, संभावनाएं थी, लोगों ने कोशिशें करी थी, इसके प-, कोशिशें बहुत सालों पहले से शुरू हो गई थी ताकि इनके आपस के जो इंटरेस्ट हैं, इनके आपस के जो स्वार्थ हैं, ये एक दूसरे पर निर्भर हो जाएं। तो अगर इनके स्वार्थ एक दूसरे पर निर्भर होंगे तो संभावना है कि इनके बीच में दोबारा कभी इस तरह के बहुत बड़े युद्ध घटनाक्रम जैसी स्थितियां कम पैदा होंगी। ठीक है, तो ये कारण था यूरोपियन यूनियन का। ये बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, अ, दुनिया की, इसमें तकरीबन सेवन, अ, ट्वेंटी सेवन देश हैं, 28 हुआ करते थे पहले, लेकिन अब ब्रिटेन के उसके बाहर जाने की वजह से, और ऐसा नहीं है ब्रिटेन पहली बार गया है, ब्रिटेन कभी आया है कभी गया है, ये इनका कम से कम तीसरी चौथी बार है। और खास करके यूरोपियन यूनियन के अंदर फ्रांस और, अ, इंग्लैंड का, ब्रिटेन का ज़्यादा मतभेद रहता है। तो कहने का मतलब है 28, अ, अ, देश थे इसके अंदर, आज 27 देश ही हैं इसके अंदर। दूसरी बात, इनका आपस में पॉलिटिकल कनेक्शन बहुत ज़्यादा है, इकोनॉमिक कनेक्शन बहुत ज़्यादा है, ट्रेड कनेक्शन, व्यापार का जो इनका कनेक्शन है बहुत ज़्यादा है, ताकि इनकी निर्भरता एक दूसरे के ऊपर बनी रहे, so that they become the integral part of each other's economy and political scenario. जो भारत और प्रशांत सागर के बीच का जो एरिया है वो यूरोप थोड़ा सा कंट्रोल करे, वहां पर भी यूरोप का बहुत ज़्यादा ट्रेड होता है, बहुत ज़्यादा व्यापार होता है, तो यूरोप का एक बहुत बड़ा स्वार्थ है कि वहां पर भी स्टेबिलिटी बनी रहे, वहां पर भी माहौल अच्छा बना रहे, वहां पर कभी कोई लड़ाई के आसार न बने। आइए डिस्कस करते हैं। तो सिग्निफिकेंस ऑफ यूरोपियन, ठीक है, ये हम बायलेटरल, रीजनल, ग्लोबल ग्रुपिंग्स, ये आपके, अ, मेंस पेपर 2 के अंदर आता है। प्रीलिम्स के हिसाब से ग्लोबल गेटवे इनिशिएटिव आपके लिए बहुत जरूरी है। इसमें काफी चीजें आपके स-, सामने आएंगी, काफी ऐसे फैक्ट्स हैं, फिगर्स हैं जो इंपॉर्टेंट जरूरी होंगे आपके प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से। ठीक है, मेंस के पर्सपेक्टिव से पेपर 2 है Indo European partnership in Indo Pacific region.
कॉन्टेक्स्ट, संदर्भ क्या है? संदर्भ यह है यूरोप और इसके प्रमुख इंडो-पैसिफिक पार्टनर जो पेरिस के अंदर में होने वाले मंत्री स्तरीय फोरम में क्षेत्र के लिए सकारात्मक एजेंडा देने के लिए सेना में शामिल हो रहे हैं। देखिए, तो यूरोप के अंदर ये बहुत एक, एक बहुत ज़रूरी हो गया था कि क्योंकि चाइना का जो वर्चस्व है इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर थोड़ा सा ज़्यादा है, थोड़ा सा नहीं बोलूँगा, थोड़ा ज़्यादा है, और इस कारण से वहाँ पे थोड़ा थोड़ा ऊंच नीच चलती रहती है, कभी देशों के बीच में मतभेद चलते रहते हैं, विचार नहीं मिलते हैं, कभी किसी को प्रेशर आता है, कभी Indo Indonesia, Philippines, Brunei, Java, है ना, इन कंट्रीज के बीच में किसी ना किसी का मतभेद, तनाव छिड़ा रहता है चाइना की वजह से। तो उस एरिया के अंदर, उस रीजन के अंदर काफ़ी स्थिरता रहे, इसलिए यूरोपियन यूनियन वहाँ पे अपनी प्रेजेंस बढ़ाना चाह रहा है, ठीक है। और इसमें यूरोपियन यूनियन को मदद चाहिए भारत की, भारत के बिना उसका वर्चस्व वहाँ पे विफल रहेगा। आइए, ये है इंडो-पैसिफिक रीजन। ये वाला जो रीजन है, है ना, ध्यान से देखिएगा, ये वाला जो रीजन है, है ना, आप देखिए, ये है पैसिफिक ओशन, प्रशांत महासागर, ये है इंडियन ओशन। यहां से पैसिफिक ओशन से, अब यहां पे यूएसए है, इस तरफ तरफ यूएसए है, यहां से जितने भी ट्रेडिंग होती है नीचे से घूमकर आने पड़ता है तो काफी दूर का पड़ता है। यहाँ पे जापान है, है ना, ये जापान हो गया, ये साउथ कोरिया हो गया, ये ताइवान, फिलीपींस, इन देशों को अगर अपना सामान, अपना माल अगर यूरोप में भिजवाना हो तो वो माल यहाँ से आता है, इसको इंडोनेशिया क्रॉस करता है, मलेशिया को क्रॉस करता है, इंडिया के नीचे से क्रॉस करके रेड सी के अंदर जाके मेडिटेरेनियन सी के अंदर एंट्री लेता है सुएज कनाल के थ्रू। सुएज कनाल यहाँ पड़ता है। तो जब इतना व्यापार करना पड़ता है, इसके लिए बहुत जरूरी कि इस क्षेत्र के अंदर एक स्थिरता बनी रहे, इस क्षेत्र के अंदर किसी तरह के लड़ाई के आसार ना हो। अब ये एरिया बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जैसा मैंने आपको बताया है ऑलरेडी, तो ये हर देश के व्यापार के लिए बहुत ज़रूरी है, है ना। और डिस्कस करते हैं यूरोप इसके लिए खास करके इतना परेशान क्यों है। देखिए, जैसा मैंने आपको बताया था, इस रीजन को कहते हैं, ये जो छोटा सा रीजन है यहाँ पे, छोटा नहीं है वैसे तो बहुत बड़ा रीजन है। अब ये है चाइना, है ना, ये वाला चाइना की बाउंड्री है, ये ताइवान है, ये है साउथ चाइना सी, क्योंकि चाइना के दक्षिण में है इसलिए इसको कहते हैं दक्षिण चाइना, दक्षिण चाइना का जो एरिया है साउथ चाइना सी इसको कहते हैं। इसके अंदर चाइना कहता है कि ये हिस्सा मेरा है। इस तरह से चाइना अपनी बात रखता है अरुणाचल के अंदर कि अरुणाचल में हिस्सा मेरा है, लद्दाख वाला हिस्सा मेरा है, तो तिब्बत वाला हिस्सा मेरा है। वैसे ही चाइना कहता है कि साउथ, साउथ चाइना सी जो एरिया है वो भी हमारा है। अब इसकी वजह से, अब इस, आ, आ, इस दावे, चाइना के इस दावे की वजह से Philippines, Thailand, Vietnam, Malaysia, Indonesia, इन देशों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। और भी जिसमें छोटे-छोटे देश हैं, अब ब्रुनई हो गया, तो इन देशों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। वो नहीं चाहते, क्योंकि इनको, इनका भी जो पूरी जीवन शैली है वो इसी पर निर्भर है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हैं, खाद्य है ना, बहुत ज़्यादा खाद्य पदार्थ हैं यहाँ पे, बहुत ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हैं। फिशिंग इंडस्ट्री यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रोलिफरेट करती है, है ना, मछुआरे की, मत्स्य इंडस्ट्री। उसके बाद ये जो एरिया बहुत ज़्यादा रिसोर्सफुल है, इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे ऐसे रिसोर्सेज हैं जो दुनिया के, जो दुनिया में कहीं और नहीं पाए जाते। तो इसलिए चाइना स्पार्सली आइलैंड यहाँ पे करके एक जगह है स्पार्सली आइलैंड, तो चाइना कहता है ये एरिया मेरा है। अब इस वजह से, इस संदर्भ की वजह से इस एरिया में ज़्यादातर माहौल गर्म रहता है। ये जो देश हैं इनको कहते हैं आसियान, है ना, association for South East Asian Nations, association for South East Asian Nations. तो इन आसियान देश को बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है चाइना के इस दावे की वजह से। तो यहाँ पे कई बार क्या होता है, चाइना अपनी सबमरीन भेज देता है, कभी यहाँ सबमरीन भेज देता है, कभी अपने बड़े बड़े जहाज यहाँ भेज देता है। तो इसकी वजह से इन देशों को बहुत दिक्कत होती है। यहाँ इन देश, छोटे छोटे देशों की जो जहाज यहाँ पे अपने पूरी तरह से काम नहीं कर पाते हैं। चाइना बार बार दबदबा दबदबा रखता है, सबमरीन्स मिल जाती है, कई बार तो सबमरीन चाइना की इन इन पानी के अंदर भी मिली है, है ना। तो ये इन सब की सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़्यादा डेंजरस है। तो अब क्योंकि चाइना को काउंटर करने के लिए यूएसए और यूरोप के जो देश हैं हमेशा तत्पर रहते हैं, तो इसलिए उन्होंने अपना वर्चस्व यहाँ भी फैलाना चाह रहा है। अब उनका कहना यह है कि ये जो एरिया है इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी एंड सोवरेंटी का बहुत ज़्यादा खतरा है। क्यों? ये जो छोटे छोटे देश है, Thailand, Vietnam, Malaysia, Philippines, Indonesia, है ना, पपुआ न्यू गिनी, ब्रुनेई, ये जो देश हैं इनके इनके अंदर बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है, बहुत ज़्यादा इनको डरा के रखता है चीन। तो अकाउंट ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी का मतलब होता है पारदर्शिता। पारदर्शिता बहुत कम है, है ना, चाइना का दबदबा ज़्यादा तो पारदर्शिता बहुत कम है। अकाउंटेबिलिटी का मतलब है जवाबदेही, यहाँ पे कुछ गलत होता है, सही होता है तो उसकी जवाब, उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, उसकी जवाबदेही किसकी बनेगी। दूसरी बात है सोवेरेंटी, संप्रभुता, है ना, आपकी सोवेरेंटी को बहुत बड़ा हार्म होता है, आपकी जो नेशनल इंटेग्रिटी है उसको बहुत ज़्यादा हार्म होता है, बहुत ज़्यादा उसको नुकसान होता है, ठीक है। तो इसलिए अब यूरोपियन यूनियन कहता है कि हम अगर यहाँ पर हमारा वर्चस्व हम यहाँ पे बनाएंगे, तो इसलिए वो आसियान के साथ बहुत अच्छे रिश्ते बना के रखता है, आसियान और भारत, इंडिया एंड आसियान, ठीक है। तो यूरोपियन यूनियन का बहुत बड़ा स्वार्थ इसके अंदर यह है कि ताकि इंडो-पैसिफिक रीजन यहाँ पे स्थिरता बनी रहे, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी एंड सोवरेंटी की वजह से। और भी कारण है, आइए जानते हैं। दूसरी बात, अब जैसा मैंने आपको बताया था, ये जो एरिया है, ये जो एरिया है, अब यूरोपियन यूनियन इसमें इतना ज़्यादा हस्तक्षेप क्यों करना चाहेगा, क्यों चाहेगा यूरोपियन यूनियन कि यहाँ पे स्थिरता बनी रहे? क्योंकि ये वाला जो एरिया है जिसमें साउथ चाइना सी भी आता है, ये जो ट्रेड होता है यहाँ से, ये जो व्यापार होता है यहाँ से, यहाँ से घूम के जो यूरोप जाता है, ये व्यापार कम से कम यूरोपियन नेशंस को, ना, यूरोप के जो देश है उनका 30% ट्रेड कवर करता है साउथ चाइना सी के अंदर। तो ये बहुत बड़ी मात्रा है, 30% का ट्रेड, है ना। ऐसा कहा जाता है कि योर.
तकरीबन पंद्रह, पंद्रह सौ बिलियन यूरोप, यूरो है ना, पंद्रह सौ बिलियन यूरो नॉट डॉलर, पंद्रह सौ बिलियन यूरो का जो ट्रेड है, जो व्यापार है, वो इस क्षेत्र से ही होके गुजरता है। ये 2019 और 2020 की स्टडी से पता चला था हमें। तो इतना जो ट्रेड यहाँ से गुजरता है, ये बहुत भारी नुकसान होगा अगर यूक्रेन रशिया जो हालात है, अगर वो हालात यहाँ पे खड़े हो जाए तो। जैसा हमने पहले पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि इस सिचुएशन का फायदा चाइना उठा सकता है ताइवान को कब्जे में लेने के लिए, ताइवान को परेशान करने के लिए। तो ताइवान परेशान होगा मतलब जो पूरा रीजन है, जो साउथ चाइना सी, जो जिसके लिए चाइना बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड है, उसमें अस्थिरता आएगी और उसका नुकसान किसको होगा, यूरोपियन यूनियन को होगा। तो यह जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि 30% of European Union trade South China Sea से होकर गुजरता है, 1500 बिलियन डॉलर 2019 तक का, ठीक है। ये एफडीआई के लिए बहुत जरूरी है। न्यूज, न्यूज कटिंग्स लाया हूं आपके लिए मैं। India launches connectivity partnership with the European Union. तो एक कनेक्टिविटी पार्टनरशिप बनी है, ये आई थिंक ये पोर्तो के अंदर हुआ था। ये पोर्तो एक सिटी है पोर्चुगल के अंदर, पोर्चुगल के अंदर सिटी है, वहां पर ही एग्रीमेंट किया गया था पार्टनरशिप का, जो, अम, अम, अ, इनका जो लेखा जोखा है यहाँ पे हुआ था कनेक्टिविटी पार्टनरशिप यूरोपियन यूनियन के साथ। दूसरा, European Union wants India to join in financing, financing initiative for Indo Pacific to counter China French diplomat. अब फ्रांस का जो डिप्लोमेट है उनका कहना है कि हमारा मेन फोकस है चाइना को वहां पे, चाइना को काउंटर करना, क्योंकि चाइना जितनी बड़ी ताकत यहाँ पे और कोई नहीं है। भारत कहा जा सकता है लेकिन भारत यहाँ से दूर है, काफी दूर है, है ना। तो ये भारत की इनमें इसमें इनको बहुत जरूरत पड़ेगी यूरोपियन संघ को। आइए आगे बढ़ते। अब यहाँ क्या लिखा, in the region and expects to announce its own transparent and green financing initiative in which India will cooperate. Green financing की बात करिए, अब ग्रीन फाइनेंसिंग क्या होता है? ग्रीन फाइनेंसिंग, ग्रीन फाइनेंसिंग का मतलब है, ग्रीन फाइनेंसिंग से पूरा सीधा संदर्भ यह है कि वहां पे जितनी भी इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी है, इन्वायरमेंट है, बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट है, क्लाइमेट चेंज के जो इशू है, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, फिशरिंग इंडस्ट्रीज है, इन सभी का लेखा जोखा, इन सभी की देखभाल कौन करेगा? जो बाकी के यूरोपियन नेशन यूनियन के जो देश हैं, आसियान के जितने भी देश हैं, इनको साउथ टाइगर्स भी कहा जाता है, है ना, टाइगर्स भी कहा जाता है, एशियन टाइगर्स भी कहा जाता है, भारत है, ये जो देश हैं इनकी ये अपनी जिम्मेदारी उठा रहे हैं कि हम हमारी जिम्मेदारी की जो इंडो-पैसिफिक रीजन है उसके अंदर natural resources, climate change, biological diversity, biological hotspot, ये सभी चीज़ें हम मेंटेन रखेंगे। फिशरीज है ना, फिशिंग करने का जो एक्सप्लोइटेशन उसको कम करेंगे, क्योंकि चाइना यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्सप्लोइटेशन कर रहा है, बहुत ज़्यादा शोषण कर रहा है इस क्षेत्र का, शोषण बहुत ज़्यादा शोषण कर रहा है इस पूरे एरिया का। इसकी वजह से यहाँ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है, प्लास्टिक के बहुत बड़े कचरे के ढेर हैं यहाँ पे। चाइना यहाँ से प्लास्टिक को डाल के अब, अब ये जो है, ये जो पानी का एरिया है इसके नीचे दबा देता है, तो प्लास्टिक पोल्यूशन हो गया, बायोडाइवर्सिटी का बहुत ज़्यादा यहाँ पे इश्यूज रहते हैं। तो उसको खदेड़ना है, उसको साफ करना है, ये इसको कहते हैं ग्रीन फाइनेंसिंग। इसके लिए जो पैसा लगता है इस पूरी हर, इस पूरे प्रोग्राम के लिए जो पैसा लगेगा उसे कहते हैं ग्रीन फाइनेंसिंग, ठीक है। तो यहाँ पे कारण सिर्फ ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, सोवरेंटी ही नहीं है, यहाँ पे ग्रीन फाइनेंसिंग भी है, यहाँ पे नेचर की भी देखरेख करनी है, ट्रेड की भी देखरेख करनी है, ताकि यहाँ पे स्थिरता बनी रहे, ताकि यूरोप को, भारत जैसे देशों को नुकसान ना हो ट्रेड का, है ना। जापान यहाँ पर है, अब जापान का ट्रेड यहीं से होता है, साउथ कोरिया ट्रेड यहीं से होता है, ऑस्ट्रेलिया का ट्रेड यहीं से होता है। आपको पता होगा हमने क्वाड की बात करी थी, क्वाड में यूएसए के अलावा तीन, तीन और कौन है, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ये तीन क्वाड के मेंबर हैं। अगर ये एरिया डिस्टर्ब रहता है तो ये तीनों देश डिस्टर्ब रहेंगे, सीधी सी बात है। तो ये बहुत जरूरी है हमारे लिए जानना, ठीक है। तो ग्रीन फाइनेंसिंग की बात होती है। Why is Indo Indo Pacific important for Europe, ये आर्टिकल न्यूज आर्टिकल है, तो मैं आपको बता चुका हूं कि क्यों इंडो-पैसिफिक जो रीजन है यूरोप के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, हम डिस्कस कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए तो सिक्योरिटी का मामला है, हमने हमने डिस्कस किया था, इकोनॉमी का मामला है, हमने ट्रेड की बात करी थी, हमने इधर व्यापार की बात करी थी, सिक्योरिटी की बात करी थी और इकोलॉजी की बात करी थी, है ना, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी, है ना। यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी आ जाता है, बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट आ जाता है, है ना, क्लाइमेट चेंज आ जाता है। ये सारे इश्यूज हम इसमें कवर करने की कोशिश करते हैं। हम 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 ये चाहते हैं कि इंडो-पैसिफिक रीजन स्थिर रहे, वहाँ पे माहौल अच्छा ही बना रहे, ताकि हम इन सभी चीज़ों का समाधान कर सकें। आइए, France banks on India as key Indo Pacific partner. Banks का मतलब क्या होता है? बैंक्स का मतलब वो बैंक नहीं, बैंक्स ऑन का मतलब ये है कि फ्रांस ज़्यादा निर्भर है, रिलाय करता है, विश्वास करता है भारत पर कि इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर भारत बहुत अच्छा अपना रोल निभाएगा चाइना को काउंटर करने के लिए। Counter China growing influence in the region, China का जिस प्रकार से रोल बढ़ रहा है उस रीजन के अंदर, उसको काउंटर करने के लिए, है ना। यहाँ क्या लिखा है, European Union strategy for cooperation in the Indo Pacific. अब ये चीज आई थी सितंबर के, सितंबर के अंदर ये इस यूरोपियन यूनियन की स्ट्रेटजी है वो cooperation in the Indo Pacific, इसको साइन किया गया था, इसके बारे में बातचीत शुरू की गई थी, एक पहल, एक इनिशिएटिव है। ये कब आया था? सितंबर 2021 के अंदर। अगला क्या है? ग्लोबल गेटवे, है ना। ग्लोबल गेटवे का मतलब क्या होता है? ग्लोबल गेटवे का मतलब ये होता है कि आप यहाँ पे कुछ पहल लेते हैं, कुछ इनिशिएटिव लेते हैं, वहां के हर तरह के कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से उन चीजों को कवर करने की, है ना। जैसे आपने यहाँ पे क्या लिखा है, जैसे हेल्थ होगी, है ना, जैसे हमने यहाँ पे बात करी हेल्थ की बात करी, है ना, एजुकेशन की बात करी, और यहाँ पे हमने इन्वायरमेंट की बात करी, इन्वायरमेंट इकोलॉजी की बात कर ली, क्लाइमेट चेंज यहाँ पर आ गया, हेल्थ रिसोर्स आ गया, हेल्थ सिक्योरिटी हो गया, है ना, ग्लोबल गेट, वहाँ पे टेररिज्म भी है, पायरेट्स भी हैं। पायरेट्स का मतलब है पायरेट्स के रिगार्डिंग एक मूवी भी आई थी पायरेट्स ऑफ कैरिबियन। तो पायरेट्स का मतलब होता है जो जहाज़ों को लूटते हैं, तो वो सभी चीज़ों को देखना पड़ता है, उन सभी की रक्षा के लिए यहाँ पे बहुत ज़रूरी है। यहाँ इसकी जो फंडिंग लगती है रुपए में लगती है, डॉलर में कह लो, है ना, यूरोज में कह लो या फिर पाउंड में कह लो, तो इन सब की फंडिंग यहाँ लगती है, इसका जो पैसा लगता है इन सब की जरूरत पड़ती है इसके अंदर। अब ये ग्लोबल गेटवे इनिशिएटिव ये दिसंबर 2021 में लाया गया था और इनकी इच्छा थी कि mobilise up to 300 euro billion investment between 2021 से 27 तक। तो इनकी इच्छा है कि छह सालों के अंदर, छह सालों में हम खर्च करेंगे 300 यूरो बिलियन। ये बहुत बड़ी मात्रा होती है 300 यूरो बिलियन बहुत बड़ी मात्रा होती है। तो इतना पैसा हम खर्च करेंगे इन सभी चीज़ों के लिए, है ना। ट्रांसपोर्ट की बात करी थी हमने, हेल्थ, एजुकेशन, रिसर्च की बात हो गई, environment, ecology, fisheries, climate change, है ना, हेल्थ, सिक्योरिटी, ये सभी चीज़ें यहाँ पे कवर की जाएगी इसके अंदर, ग्लोबल गेटवे के अंदर, है ना। ये एक पहल है यूरोपियन यूनियन के देशों के, के साथ में। अब हमने बात करी यूरोपियन यूनियन की, अब हम बात करेंगे फ्रांस की कि फ्रांस का मेन स्वार्थ क्या है। फ्रांस इतना ज़्यादा ऑब्सेस्ड क्यों है? क्योंकि यूरोपियन यूनियन के अंदर जितना इंग्लैंड नहीं है, जितना जर्मनी नहीं है, जितना इटली नहीं है, उससे कहीं ज़्यादा कंसर्न, कहीं ज़्यादा परवाह फ्रांस को है इस एरिया के स्टेबिलिटी की, इस एरिया के स्थिरता की। ऐसा क्यों, आइए डिस्कस करते हैं। तो देखिए, ये खैर हमारे मोदी जी की बहुत खास बात है कि, है ना, जहाँ भी ज़्यादा सबको गले लगा लेते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ये है ये वाला एरिया जो हमने डिस्कस किया था, साउथ चाइना सी, या, ये, ये रहा ये वाला एरिया है साउथ चाइना सी, ये है प्रशांत महासागर, ये यहाँ पे यूएसए आता है, यहाँ पे भारत आ गया, यहाँ पे भारत का मैप गलत है, हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये यूरोप आ गया, यहाँ पे मुझे माफ़ कीजिएगा मेरे पास और कोई दूसरा मैप नहीं था इसको अच्छे समझाने के लिए, इसलिए मुझे ये मैप लेना पड़ा, बाकी हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे। इसमें जम्मू कश्मीर का मैप अच्छे से नहीं दिया, ठीक है, एज अ एज अ भारतीय, एज एन इंडियन। अब अब हम देखते हैं फ्रांस का इससे क्या लेना देना है, ये जो रीजन है इससे भारत फ्रांस का क्या लेना देना है। पहला है Indo Pacific 17 percent of French imports, seven France का सत्रह प्रतिशत, सत्रह प्रतिशत बहुत ज्यादा होता है। आपके सौ रुपए में से सत्रह रुपए आपको कहां से मिल रहे हैं? पैसिफिक ओशन से, सॉरी इंडो-पैसिफिक रीजन से। ये बहुत जरूरी, बहुत बड़ा मात्रा है ये। दूसरा इंडो-पैसिफिक चौदह प्रतिशत, फ्रांस जितना भी एक्सपोर्ट करता है वो चौदह प्रतिशत कहाँ जाता है? इन देशों में जाता है, है ना। भारत में आ गया ये जो यूरोपियन, इसके जो यूरोपियन यूनियन के जितने भी और खास करके फ्रांस का जितना भी एक्सपोर्ट निर्यात होता है वो जाता है पैसे इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर, ठीक है। तो इस हिसाब से, इस लिहाज से फ्रांस के लिए बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो फ्रांस का बहुत मोटा हिस्सा इंडो-पैसिफिक रीजन से आता है और बहुत बड़ा हिस्सा इंडो-पैसिफिक रीजन पे जाता है, पहला कारण। दूसरा कारण ये, आप ये देखेंगे काले गोले मैंने बना रखे हैं, जब भारत गुलाम था, जब भारत गुलाम था तब इंग्लैंड के साथ साथ फ्रांस भी बहुत बड़ा एक कॉलोनी था। फ्रांस एक बहुत बड़ा एम्पायर था, बहुत बड़ा साम्राज्य इंग्लैंड के साथ साथ फ्रांस के पास भी था। तो भारत की आज़ादी के बाद, भारत जब 1947 के अंदर आज़ाद हो गया था तो वो इंग्लैंड हो गए, उनकी जो कॉलोनीज है वो डी कॉलोनाइज हो गया था, वो अपने इंग्लैंड वापस चले गए, फ्रांस भी चले गए काफ़ी हद तक। लेकिन अभी भी कुछ हिस्से ऐसे थे जहां पे फ्रांस ने कुछ लोगों को आज़ादी नहीं दी थी, या यूं कह लीजिए कि उन लोगों को फ्रांस की आज़ादी मिले या ना मिले से कोई फर्क नहीं पड़ता था, या यूं कह लीजिए कि उन लोगों को अगर फ्रांस आज़ाद कर देता तो वो खुद निर्भर नहीं हो पाते, वो आत्मनिर्भर नहीं बन पाते, इसलिए फ्रांस वहाँ पे रहा। तो फ्रांस वहाँ पे रहा और यूएन था, यूनाइटेड नेशन था, उन लोगों ने पूरा इसका ध्यान रखा, पूरा इसको सुनिश्चित किया कि वहाँ के लोगों के साथ किस तरह की प्रताड़ना ना हो। लेकिन फ्रांस का वहाँ पे कुछ एरिया में, क्षेत्र में उसका दबदबा रहा, उसकी कॉलोनीज अभी भी बनी रही जो आज दिन तक हैं, ठीक है। पहली बात तो ये जो एरिया है, है ना, अब ये गोले देख रहे होंगे आप, ये वाले गोले, है ना, इन्हें कहते हैं रीयूनियन स्कैटर्ड आइलैंड कहते हैं इनको, इनको वैलिस फुतुना आइलैंड कहते हैं, ये हो गया फ्रांस पॉलिनेशियन आइलैंड। तो इस तरह के काफ़ी सारे क्षेत्र हैं। आप देखिए ये भारत के इंडियन ओशन में आ गया ये, और ये आ गया यूरोपियन यूनियन के इस सॉरी माफ़ कीजिएगा, इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर ही आ गया। तो आप देखिए अगर यहाँ पे अस्थिरता बनी रहेगी, अब इस इसको यहाँ से मिलने के लिए ये वाला एक क्षेत्र है, है ना, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के नीचे से जाते तो काफ़ी सारा जोग्राफिकल भौगोलिक रीजन से वो ज़्यादा एरिया सेफ नहीं है, वो रूट सेफ नहीं है, तो वो यहाँ से जाते हैं। तो यहाँ पे इनका व्यापार होता है, ये एरिया बहुत शांत रहना ज़रूरी है इसलिए फ्रांस के लिए। फ्रांस का कोई भी सामान अगर यहाँ पहुँचाना हो तो वो इसके थ्रू आता है। तो फ्रांस की जो अभी भी ज़रूरी जो कॉलोनीज है वो अभी भी यहाँ पे वर्चस्व में इस एरिया के अंदर है। यहाँ पे देखिए आप, है ना, ये जो मैंने यहाँ बना रखे हैं गोले, पहली बात। दूसरी बात ये, कम तकरीबन ये मैंने स्टडी करी थी कि टू मिलियन फ्रेंच नेशनल्स इनके अंदर हैं। टू मिलियन, टू मिलियन कितने होते हैं? कम से कम बीस लाख लोग, बीस लाख, बीस लाख की तादाद अभी भी इन क्षेत्रों के अंदर रह रही है फ्रांस की। तो फ्रांस के लिए बहुत ज़रूरी है कि ये एरिया के अंदर स्थिरता बनी रहे, यहाँ पे किसी तरह का युद्ध ना हो। तीसरा कारण ये है कि 93% percent of France exclusive economic zone. अब ये जो इकोनॉमिक जोन है, है ना, फ्रांस का जो इकोनॉमिक जोन है वो 93 परसेंट इन एरियाज में है। 93 परसेंट ये बहुत ज़्यादा होता है, है ना। Exclusive economic zone. French developed structure, जो फ्रांस का एक डेवलपमेंट स्ट्रक्चर है, है ना, उसका आ, उनकी जो बिलियन की जो फंडिंग है वो जाती है तीन से नौ बिलियन फंडिंग कम से कम इन क्षेत्र में जाती है फ्रांस की। उसका एक आ, उस फंड को एक नाम दे रखा है फ्रेंच डेवलपमेंट स्ट्रक्चर, कि फ्रांस का डेवलपमेंट इन क्षेत्रों में किस स्तर पर करना है उसकी फंडिंग के हिसाब से यहाँ पैसा आता है। तो कहने का मतलब यह है कि यूरोपियन यूनियन का तो एक चिंता है इस एरिया को लेके, क्योंकि उनका ट्रेड है तीस प्रतिशत का ट्रेड चलता है। क्योंकि देखिए यूरोपियन यूनियन की आर्थिक जो जीडीपी है वो है कम से कम मान लीजिए सत्रह सत्रह ट्रिलियन यूरो से ज़्यादा है, सत्रह ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा है, नॉट यूरो, डॉलर से ज़्यादा है, सत्रह पॉइंट एक या सत्रह पॉइंट दो है जहाँ तक मेरी समझ है। तो लेकिन वो तीस प्रतिशत यूरोपियन यूनियन का जाता है। लेकिन फ्रांस का देखिए, फ्रांस का बहुत बड़ा स्वार्थ है इस एरिया को स्टेबल रखने में, इसको स्थिर रखने में, ठीक है, इसलिए फ्रांस की चिंता जाहिर है। तो France brings Indo Pacific to centre stage in European Union. तो फ्रांस ने ये चाहा कि इंडो-पैसिफिक जो रीजन है इसका पूरा ध्यान दिया जाए यूरोपियन यूनियन के जितने भी डिबेट्स होते हैं, डिस्कशंस होते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट एवर, ये फर्स्ट एवर मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है, सबसे पहला एक है ना कहते हैं राजनीतिक तरीके से मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है जिसमें साठ देशों को इसने, जिसमें साठ देशों को फ्रांस साथ में लेकर आया है। ये पिक्चर है, ठीक है। आइए अब भारत और फ्रांस मिलकर इनकी हर साल एक एनुअल एक वरुण करके एक नौसैनिक युद्धाभ्यास होता है, है ना, वरुण करके नौसैनिक युद्धाभ्यास होता है। कौन से क्षेत्र में होता है? अगर ये भारत है, ये श्रीलंका हो गया, ये अंडमान, तो इस क्षेत्र के अंदर होता है, इस क्षेत्र के अंदर भी होता है वरुण सैन्य युद्धाभ्यास। वो क्यों होता है? ताकि चाइना को ये बात समय समय पे पता चलता रहे कि हम अभी भी एक्टिव हैं, हम अभी भी इस क्षेत्र में रहते हैं, तो हम, हमारा दबदबा अभी भी इसमें बना रहे। तो वरुण एक्सरसाइज होती है, इसे कहते हैं बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज, इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है। स्टेबल मैरीटाइम सिक्योरिटी, क्योंकि वहाँ पे सिक्योरिटी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। Indo Pacific region security challenge, मैंने आपको जैसा बताया कि चाइना जिस तरह से कभी कभी सबमरीन्स लेके आ जाता है इन क्षेत्रों के अंदर, वो कभी कभी छुप छुप छुपा के घुसपैठ कर जाता है इंडियन ओशन वाले रीजन में। एक बार ऐसा हुआ था कि भारत के श्रीलंका यहाँ है तो यहाँ पे सबमरीन मिली थी चाइना के सबमरीन, तो आप सोचिए भारत के लिए कितना ज़्यादा डेंजरस था, है ना। तो इस तरह की हरकत भी कभी-कभी चाइना करता है, तो उसके लिए फ्रांस एक फ्रांस और भारत मिलकर वरुण एक युद्धाभ्यास करते हैं, है ना, नेवल एक्सरसाइज। दूसरा, world leaders at France summit mulls way to protect oceans. अब ये सिर्फ बात सिक्योरिटी की नहीं है, प्रोटेक्ट ओशन, ये जितने बड़े समंदर है इनकी रक्षा करना भी बहुत जरूरी है। जैसे इसके अंदर बायोडाइवर्सिटी हो गया, जैसे हमने मैं आपको बता चुका हूँ, protection, health resilience, climate change, और एक चीज और है फिशरीज, है ना, फिशरीज यहाँ लिखा है fighting over fishing. Over fishing का मतलब क्या है कि आप किसी भी समुद्र को, किसी भी तालाब में ओवर फिशिंग करते हो, जरूरत से ज्यादा मछलियों को मारते हो, जरूरत से ज्यादा मछलियों का आदान प्रदान, निर्यात आयात करते हो, कमर्शियलाइजेशन ऑफ फिशिंग कहते हैं इसको। अगर आप जरूरत से ज्यादा अगर मछलियों को मारोगे तो एक जो वेब होता है, है ना, फूड वेब होता है, जो मरीन फूड वेब होता है, वो पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाएगा। उससे क्या होगा, इकोलॉजिकल बायोडाइवर्सिटी पे बहुत नकारात्मक प्रभाव पड़ेंगे, एनवायरनमेंट के लिए, वातावरण के लिए बहुत ज्यादा गलत है, कोरल रीफ्स सूख जाएंगे। तो वो हम पढ़ेंगे कभी इन, जब हम एनवायरनमेंट का टॉपिक लेकर आएंगे कि किस तरह से मछलियों का होना, है ना, फाइटोप्लैंक्टन्स का होना, जू प्लैंक्टन्स का होना कितना जरूरी है पूरे एनवायरनमेंट की संरक्षण के लिए, ठीक है। बायोलॉजिकल हॉटस्पॉट क्या होता है, हम ये सब चीजें उसमें उस टॉपिक में डिस्कस करेंगे जब भी हम एनवायरमेंटल इकोलॉजी की बात करेंगे तब। ओके, तो कहने का मतलब है कि फ्रांस पूरी कोशिश करता है कि यहाँ पे प्लास्टिक ना रहे, ओवर फिशिंग ना हो कभी, है ना, बायोडाइवर्सिटी, सब बायोडाइवर्सिटी हर चीज का ध्यान यहाँ पे पूरी तरह से रखा जाए। अब ग्रीन फाइनेंसिंग हम बात कर चुके हैं, ग्रीन फाइनेंसिंग क्या होता है, बायोडाइवर्सिटी प्रोटेक्शन, प्लास्टिक पोल्यूशन, है ना। इसे है हाई, इसे कहते हैं high ambition coalition for nature and people, है ना। ये एक कोलिजन बनाया था फ्रांस ने, इसका नाम है high ambition coalition for nature and people, जिसमें जिनमें उनका लक्ष्य ये है कि 2030 तक, 2030 तक तकरीबन हम जमीन और समंदर का 30% का जो एरिया है उसका संरक्षण कर लेंगे। इनका लक्ष्य यह है कि 2030 तक धरती और समंदर का तकरीबन 30% का जो एरिया है हम उसका संरक्षण कर लेंगे। ये किसके अंडर है?
High ambition coalition for nature and people. तो यहाँ पे हम नेशनल पार्क की बात भी करते हैं, वन हेल्थ अप्रोच, यहाँ पे फ्रांस और भारत मिलकर एक अप्रोच ये भी बात करने की वन हेल्थ अप्रोच कि अम, अम, फ्रांस और भारत की जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं, जो डॉक्टर्स इंजीनियर्स जो लोग हैं, जो इसमें वो लोगों के स्वास्थ्य के प्रति जो इनिशिएटिव लेते हैं, जो पहल करते हैं, इनमें दोनों का आपस में योगदान बहुत ज़्यादा हो। तो यहाँ पे बात करिए फार्मास्यूटिकल प्रोवेस, प्रोवेस मतलब होता है कौशल। तो भारत का जो फार्मास्यूटिकल कौशल है उसको और यूरोपियन टेक्नोलॉजिकल कैपेसिटी और यूरोप की जो तकनीकी क्षमता है, तकनीकी ताकत है, इन दोनों के मिलाप से, इन दोनों के मिलन से एक बहुत अच्छा हो सकता है कि दुनिया के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए यूरोप, यूरोप, फ्रांस और भारत मिलके, तीनों मिलके बहुत कुछ कर सके पेंडेमिक, जिस तरह से अभी कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया है। अब कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक में अगर कॉम्बिनेशन नहीं बैठेगा, है ना, अगर अलग अलग देश साथ में नहीं बैठेंगे, सहयोग नहीं करेंगे दूसरे का, तो इंसानियत कहाँ से कहाँ जाएगी, इंसानियत को कौन बचाएगा। तो इसलिए फ्रांस ये लेकर आया था high ambition coalition for nature and people, one health approach, Indo Pacific health campus. अभी जो इंडो-पैसिफिक हेल्थ कैंपस है, इसका ऐसे आसार बनाए जा रहे हैं कि इसका हेडक्वार्टर होगा इंडिया के अंदर, ये आने वाला है, इसकी जल्द ही इसका लॉन्च हो जाएगा, न्यूज में आएगा, डेफिनेटली मैं आपको रिवाइज भी करा दूंगा। इंडो-पैसिफिक हेल्थ कैंपस, इसका हेडक्वार्टर भारत के अंदर होने की संभावना है, ठीक है। अब जो फ्रेंच प्रेसिडेंसी है, French presidency of the council of the European Union, या यूरोपियन यूनियन के अंदर भी एक छोटी सी एजेंसी, एक नोडल एजेंसी है, उसका नाम है फ्रेंच प्रेसिडेंसी। तो उनका लक्ष्य क्या है? सबसे पहले बात, strengthen European Union sovereignty in the Indo Pacific region. European संघ की जो संप्रभुता है उसको मजबूत करना है कहां पे? इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर, टू काउंटर चाइना, पहली बात। दूसरी बात, in tune with India strategic autonomy. तो कल हमने डिस्कस किया था स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी के बारे में, है ना, कि भारत ना तो रशिया के दबाव में आएगा, ना ही यूएसए के दबाव में आएगा, ना नाटो के दबाव में आएगा, ना ही यूक्रेन के दबाव में आएगा, ना चाइना के दबाव में आएगा। तो ये भारत भू रणनीतिक, भू राजनीतिक स्तर पर अपने फैसले खुद कर सके। तो यही क्षमता, यही इच्छा भारत की। अगर यूरोप, यूरोपियन यूनियन का और फ्रांस का अगर इसमें सहयोग रहता है तो भारत इसमें अच्छे से अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को भी मजबूत कर पाएगा, ठीक है। तो ये है आज का टॉपिक। अब आइए थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं जो पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पर भेजता हूं उसके उस संदर्भ में, ठीक है। हम बात करते हैं सिक्योरिटी चैलेंज के ऊपर, यूरोपियन स्ट्रेटेजी, है ना, सब इसके अंदर लिखा हुआ है आपको। आप जब पीडीएफ आ जाएगी तो आप अपना समय लेकर आराम से को पढ़ सकते हैं, ठीक है। स्थायी पारदर्शिता मॉडल हमने बात करी थी, बुनियादी ढांचे की जरूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बहुत जरूरत है यहाँ पे इस एरिया के अंदर, इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर भारत इन सबको फंडिंग, ग्रीन फंडिंग की हमने बात करी थी। दूसरे दूसरे जो फंड आते हैं उनकी बात कर रहे थे कि यहाँ पे प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर होना बहुत जरूरी है, है ना, ठीक है। उसके बाद यूरोपियन ग्लोबल गेटवे हमने बात करी थी इसकी, है ना, आपको याद होगा। तो अस्थिर निर्भरता, हमको एक अस्थिर निर्भरता को खत्म करना होगा, है ना, हमको आपके आप, आपस में जो कोऑर्डिनेशन उसको मजबूत करना होगा। उसके बाद हमने बात करी थी कनेक्टिविटी पार्टनरशिप की, है ना, हमने क्या बात करी थी, ये पोर्तो के अंदर मैंने आपको बताया था, पोर्तो के अंदर ये बात हुई थी जो पोर्चुगल के अंदर है, है ना, पोर्चुगल एक एक कंट्री है यूरोप के अंदर, है ना, उसके अंदर कनेक्टिविटी पार्टनरशिप की बात हुई थी। उसके बाद हमने बात की tackling global challenges, climate, biodiversity, health, है ना, इन सब की बात हुई थी। ग्रीन फाइनेंसिंग की बात करी थी हमने, ठीक है। वन हेल्थ अप्रोच अभी हमने बात करी जस्ट, है ना, एक मिनट पहले। कोविड जिस, कोविड की सिचुएशन जिस तरह से आई थी, कोविड की सिचुएशन से लड़ने के लिए जिस तरह से सभी देशों ने आपस में सहयोग किया था एक दूसरे का, उसी तरह के सहयोग की जरूरत है इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर हेल्थ को डेवलप करने की। तो ये एक वन हेल्थ अप्रोच यहाँ पे आनी जरूरी है, स्ट्रेंथन हेल्थ सोवरेंटी, है ना। उसके बाद वरुणा ड्रिल्स हमने बात करी थी, है ना, ये साल में एक बार होता है फ्रांस और भारत के बीच में, इसे कहते हैं नौसैनिक युद्धाभ्यास होता है ना। के बाद in the field of biodiversity protection, plastic pollution हमने बात करी थी, प्लास्टिक को किस तरह से प्लास्टिक का जो एक बहुत बड़ी दुर्गति हो रही है प्लास्टिक की वजह से, उसका निवारण कैसे करना है, इस बारे में हम डिस्कस करेंगे, इस बारे में डिस्कशन होगा। ये क्या है, ambition coalition for nature and people. 2030 तक तकरीबन 30% लैंड का और सी का हमको संरक्षण करना है 2030 तक, ये इसका एक टारगेट है। Okay, protected areas and national parks, okay, creation of an Indo Pacific health campus, हमने बात करी थी इसकी कि इसका हेडक्वार्टर भारत के अंदर होने के संभावना है, ठीक है। उसके बाद हमने फ्रांस यूरोपियन यूनियन प्रेसिडेंसी, इनका इनका लक्ष्य क्या था, यूरोप की संप्रभुता, यूरोप की संप्रभुता की बात करी थी और अपने भाग्य का फैसला करने की, भाग्य के फैसला करने की क्षमता को मजबूत करना है। यह प्रयास सामरिक स्वायत्तता के लिए भारत की मौलिक आकांक्षा से मेल खाता है। भारत भी यही चाहता है। हमने बात करी थी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की कि हम किसी के दबाव में नहीं आए, ऐसा फैसला करते रहें, इसके लिए हमको बहुत मजबूत होना पड़ेगा। तो हमको यूरोप की भी सहयोग की जरूरत है, फ्रांस के सहयोग की जरूरत है, ताकि इंडो-पैसिफिक रीजन के अंदर हमारी स्वायत्तता, हमारा जो, हमारा जो एक ठोस मजबूती है, जो ठोस हमारा वर्चस्व है, वो बना रहे चाइना को काउंटर करने के लिए, ठीक है। तो आशा करता हूं आपको ये टॉपिक अच्छे समझ में आया होगा। अपना ध्यान रखिए, कसरत करते रहें। पीडीएफ्स आपको टेलीग्राम पे मिलती जाएंगी और प्लीज़ अपना सहयोग बनाए रखें, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। This is Khushwant Singh signing off. जय हिंद।